अस्सलाम वालेकुम एंड हम बात करेंगे स्टैटिक ग्राफिक online कंटेंट की। बड़ा माउथफुल सा है, बड़ा लंबा सा है, मगर इसका मतलब क्या है, ये कौन सा कंटेंट है? ये बेसिकली आप बहुत सारे देखते होंगे जिनको हम कहते हैं मीम्स, बम्पर्स या जो ग्राफिक्स होते हैं, इन्फोग्राफिक्स हैं, फ़ोटोग्राफ्स हैं, इलास्ट्रेशंस हैं, कार्टून्स हैं। यानी बेसिकली जो स्टैटिक है, रुका हुआ है, एक इमेज है, वो चलता नहीं है, हिलता नहीं है, बस वहीं का वहीं है, उसको हम स्टैटिक ग्राफिक कहते हैं। बहुत सारे लोग मुख्तलिफ़ नाम इसके बनाते हैं या बहुत से नामों से इसको जानते हैं। ग्राफिक डिज़ाइंस बहुत इस्तेमाल किया जाता है, इसके लिए मीम्स बहुत इस्तेमाल किया जाता है, इसको खाली ग्राफिक्स भी कहा जाता है। इसके मुख्तलिफ़ इकसाम भी हैं। कुछ ऐसे ग्राफिक्स होते हैं जिसमें सिर्फ़ तस्वीरें होती हैं, ऊपर आप टेक्स्ट लिख देते हैं। कुछ हाथ से इलस्ट्रेशंस होती हैं, कुछ एनिमेटेड होते हैं, कुछ कार्टून्ड होते हैं। बट ये सारा at the end of the day चाहे आप जैसे भी बनाएं, एक पोस्टर की तरह बनता है, एक छोटा सा पोस्टर तो जो कि online लगाया जाता है, सोशल मीडिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। मगर ये ग्राफिक्स जो है व्हाट्सएप के थ्रू भी फिरते हैं, बहुत सारे लोग शेयर करते हैं व्हाट्सएप में, बहुत सारे इसको अपने वेबसाइट्स पे भी लगाते हैं, पोर्टल्स में लगाते हैं, ब्लॉग साइट्स पे भी लगाते हैं। तो ये इसका इस्तेमाल बड़ा वेरीड है और बहुत ज़्यादा है, because they say a picture tells a thousand stories, यानी कि हज़ार लफ्ज़ों की कहानी एक तस्वीर बता सकती है। तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी होता है। मगर आजकल हमने ये देखा है कि जब तस्वीर लगाते हैं, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ तस्वीर हो, उसके साथ कुछ लिखा हुआ भी होता है, उसके ऊपर कुछ लिखा हुआ होता है। तो वो जो कॉपी है या वो जो लिखना है उसको हम कैसे लिखते हैं, ख़ास तौर पे online मीडिया के लिए, उसके थोड़े से टिप्स ये है कि हम as always with anything and everything that we write in online, keep it short and keep it simple. Scanner friendly, यानी कि जब आप देख रहे होते हो आपको जल्दी से पॉप करे आपकी आंख में, आपको नज़र आए और आपके हाँ जी ये मैंने देखना है। Focus on the benefits and not the features, यानी कि उस कंटेंट uh, से किसी को फ़ायदा क्या है उसके ऊपर फोकस करें। जो इमेज है उससे उनको मिल, जो देखने वाला है उसको क्या मिल रहा है उसके ऊपर फोकस करें। ये मत भूलें कि डिज़ाइन के साथ साथ जो आपने कॉल टू एक्शन देना है, चाहे वो अटेंशन अवेयरनेस के लिए है या मोटिवेशन के लिए या कोई एक्चुअल एक्शन लेना है, वो आपको अपने टेक्स्ट में देना ज़रूरी होता है। बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत पावरफुल, बहुत इनवाइटिंग कैप्शन लिखें या हेडलाइन लिखें, क्योंकि टेक्स्ट जब आप दे रहे होते हैं एक तस्वीर के साथ, तस्वीर वैसे ही बड़ी इम्पैक्टफुल होती है। The text has to complement the photograph और the image so that you get more out of it. हम कुछ देखते हैं एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे आप इस वक्त स्क्रीन पे देख सकते होंगे, माजरत कि आपके उम्र जितनी मोमबत्तियाँ इस पर फिट नहीं आती। अब इस तरह की बहुत सारे आपने देखे होंगे कि एक इमेज होता है, उस पर एक मज़ाहिया सी लाइन Urdu में लिखी हुई होती है। और फिर जो अगला वाला है, ईद की दावत में बकरे के साथ साथ आपकी कलेजी भी फ्राई करने का दिल चाह रहा है। अब मतलब आप बहुत सारी ये चीज़ें जो है ना हंसी मजाक की, ह्यूमर की बहुत पॉपुलर होती हैं, Urdu में भी हैं, अंग्रेज़ी में भी हैं। इसमें आपने देखा होगा कि तस्वीर जो है वो ऑब्वियसली उस लड़की के जो एक्सप्रेशन है वो आ, बता रहा है जो वो आ, जिस इमोशन और जिस टोन के साथ वो कहना चाह रही है, मगर जो टेक्स्ट है और जो कॉन जो लाइन लिखी हुई है वो ज़्यादा ज़रूरी है और उससे ही एक्चुअली हमें मज़ा आता है। ये एक्सपीडिया का है, ये एक पूरी सीरीज़ है। अगर आप तस्वीर पे देखेंगे तो उस पर लिखा हुआ है आउट there starts here. अब उन्होंने यही लाइन जो है एक सीरीज़ या कैंपेन की तरह इस्तेमाल की है, तो ये लाइन उन्होंने इस तस्वीर पे भी डाली है। इससे क्या होता है कि वो ये बता रहे हैं कि वो एक पूरा वेरीड एक्सपीरियंस है। जब आप ट्रैवल करते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सपीरियंसेस होते हैं, खाने का होता है, आप यूनिवर्सल स्टूडियोज़ जाके मज़े कर सकते हैं, या अगर आप एडवेंचरस से हैं तो आप इन पहाड़ियों में भी जा सकते हैं, आपको कल्चर पसंद है तो आप कल्चर पे भी आ सकते हैं। सो लाइन एक है, तस्वीरें बदल रही हैं, मगर उस लाइन का इम्पैक्ट आ रहा है, तस्वीरों का भी है, मगर उस लाइन से आपकी एक यूनिटी या यूनिफाई कर रहा है आपको। इसीलिए जो स्टैटिक ग्राफिक्स हैं उन पे जो कॉपी है वो इतना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि वो आपको आगे समझाता है कि जी वो क्या रहा है। तो हमारे पास थोड़े से एग्जांपल्स और हैं यहाँ पर। ये वेट लॉस का है, एक पे लिखा है the only limits in life are the ones you make, slow progress is better than no progress. आपको मोटिवेट कर रहा है, कह रहा है जी चलते रहिए, you earn the body you work for. Motivation है कि जी आप करो, exercise करोगे तो हेल्दी होगे। So be strong in body and in mind. तो यानी कि जो इमेज है वो है तो सारे एक्सरसाइजेज, और हम छोड़ भी सकते थे उनको खाली इमेजेस के तौर पे, हमें पता होता कि हाँ जी ये exercise कर रहे हैं, मगर शायद ये ना पता होता कि ये इमेज एक्चुअली हमें मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए ये जो टेक्स्ट उन्होंने इमेज के साथ दिया हुआ है ये इतना ज़रूरी हो जाता है। इसी तरह थोड़े से अगर हम मज़ाहिया देखें, they have done a very nice play on words. ये भी बड़े मज़े की चीज़ है और ये निरी कॉपी है, this is just about how well you have written it. इस पे लिखा हुआ है जी sweater, it's a noun that means insulation for the heart. देखिए इसका एक्चुअल स्वेटर का मतलब ये नहीं होता है, मगर उन्होंने उसको अपने माने दिए हैं। तो जो पीछे इमेज है वो शायद इतना इम्पोर्टेंट नहीं है या इतना मज़े का नहीं है जितना कि उसके ऊपर जो टेक्स्ट है, और उसकी वजह से वो जो पूरा ग्राफिक है वो एकदम से उठ के आ जाता है। अगला वाला जो उन्होंने कहा है कि जी cashew, the sound of a nut sneezing, यानी कि एक जो नट है वो छींक रहा है, वो कैशू की आवाज़ है। तो बड़े मज़े में जो है वो लोग ह्यूमर को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह इमोशंस को स्पेशली बहुत ज़्यादा जो पॉपुलर है online, या बच्चे होते हैं या पेट्स होते हैं, तो लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनको। और ये तो इश्तहार ही पेट्स के लिए है, तो उन्होंने क्यूट क्यूट से कुत्ते दिखाए हैं और साथ में उन्होंने टेक्स्ट लिखा हुआ है। हमारे पास एक ये इमेज है और हम कहते हैं कि इसके लिए अब हमने टेक्स्ट लिखना है। ये एक आदमी है जो टेक्सटिंग कर रहा है या औरत है जो टेक्सटिंग कर रही है, और अब हमें समझ नहीं आ रहा कि ये क्यों कर रही है। तो अब हम इसको, इसके ऊपर जब हम टेक्स्ट लिखेंगे तो we will tell the story that this image is trying to tell. ठीक है, तो हमने लिखा जी, it takes only a few emojis to tell someone how much you love them, don't forget to text your loved ones. तो यानी हमारा जो मेन मैसेज है don't forget to text your loved ones है, और हमने साथ में एक्सप्लेन कर दिया कि ये जो तस्वीर है ये हमने, ये कहना क्या चाह रही है। तो इसीलिए हमने देखा कि जी एक स्टैटिक पे टेक्स्ट जो है वो कितना ज़रूरी होता है। I hope that it this session has been helpful for you. Thank you.